अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my YouTube channel food map. आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार और क्रिस्पी से पिज़्ज़ा रोल, जो कि मुझे उम्मीद है आपने पहले कभी ट्राई नहीं किए होंगे। तो चलिए देखते हैं इसे किस तरह बनाना है। तो पिज़्ज़ा रोल बनाने के लिए हमने ली है दो सौ ग्राम बोनलेस चिकन। इसको हमने इस तरह छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया था। अब हम इसमें डालेंगे आधा चाय का चम्मच नमक, आधा चाय का चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच हम इसमें डालेंगे काली मिर्च पिसी हुई, आधा चाय का चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला, एक खाने का चम्मच सिरका और एक खाने का चम्मच हम इसमें डालेंगे सोया सॉस, आधा चाय का चम्मच हम इसमें डालेंगे लहसुन पाउडर। अगर आपके पास लहसुन पाउडर नहीं है तो आप फ्रेश लहसुन भी डाल सकते हैं। अब हम इन्हें एक दफ़ा मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चाय का चम्मच मस्टर्ड पेस्ट। अगर आपके पास मस्टर्ड पेस्ट नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसे मैरिनेट होने के लिए पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। तो अब हम कढ़ाई में डालेंगे दो चाय के चम्मच ऑयल और इसमें डाल देंगे मैरिनेट किया हुआ चिकन। अब हम इसको हल्का सा भून लेंगे थोड़ी देर और इसको ढक कर रख देंगे पाँच से छः मिनट के लिए, ताकि इसका पानी खुश्क हो जाए, चिकन जो है वो गल जाए और फ्लेम हम लो कर देंगे। तो इसको पकते हुए पाँच से छः मिनट हो गए हैं। तो ये देखिए इसका जो पानी है वो बिल्कुल खुश्क हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे एक अदद मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज, इसको हमने स्लाइस में काट लिया था। और साथ ही हम इसमें डाल देंगे एक अदद कटी हुई शिमला मिर्च, इसको हमने लंबाई में काट लिया था। अब हम इन सारी चीज़ों को हाई फ्लेम के ऊपर ये सौते कर लेंगे। हमने इसको बहुत ज़्यादा देर नहीं भूनना, बस सब्जियों का जो पानी है वो अच्छी तरह खुश्क हो जाए। अब हम इसमें डालेंगे दो खाने के चम्मच पिज़्ज़ा सॉस और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। व्यूअर्स, ये रोल जो है वो बहुत ही टेस्टी बनते हैं और बहुत आसानी से जल्दी से तैयार हो जाते हैं और आप इन्हें बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो फिलिंग हमारी तैयार हो गई है। अब हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। व्यूअर्स, ये हमने रोल शीट्स ली हैं, जिसे रोल पट्टी भी कहते हैं। अब हम इसके अंदर ये फिलिंग रख देंगे। इसको हम इस तरह कॉर्नर में रखेंगे इस तरह कॉर्नर में सेट कर लेंगे। अब हम इसके ऊपर डालेंगे मोज़रेला चीज़। चीज़ आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इसमें डाल सकते हैं। तो अब हम इसे इस तरह फोल्ड कर देंगे एक दफ़ा। तो ये हमने लिया था एक खाने का चम्मच मैदा, उसमें हमने थोड़ा सा पानी डालकर पेस्ट बना लिया था। ये हम इसके किनारों पे लगा देंगे इसको चिपकाने के लिए। इस तरह ये हम इसके सारी साइडों पे और किनारों पे लगा देंगे। ये हमने पेस्ट लगा दी है सारी तरफ। अब हम इसको इस तरह फोल्ड कर देंगे कॉर्नर्स को, इस तरह दोनों साइडों से फोल्ड करके इस तरह इसको रोल कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे रोल तैयार हैं। इसी तरह हम सारे रोल तैयार कर लेंगे। तो ऑयल हमने गर्म होने के लिए रख दिया था। अब हम इसमें ये रोल डाल देंगे। हम इन्हें मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। तो इनकी एक साइड से ये गोल्डन हो गए हैं, तो अब हम इन्हें इनकी साइड जो है वो चेंज कर देंगे। तो इसी तरह हम इन्हें दूसरी साइड से भी गोल्डन होने देंगे। तो अब हम इनकी दूसरी साइड चेक करते हैं। तो ये देखिए, ये दूसरी साइड से भी बहुत अच्छा इनका कलर आ गया है। ये हम सारे चेक कर लेंगे। ये देखें, अब हम इन्हें निकाल लेंगे। तो व्यूअर्स, हमारे crispy pizza roll तैयार हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इन्हें बनाकर फ्रीज़र में स्टोर भी कर सकते हैं और जब भी चाय के साथ कुछ खाने को दिल करे तो इन्हें फ्रीज़र से निकालें और फ्राई करें और इन्जॉय करें। तो अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिएगा और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा।